निधि, बहुत से एनसीसी कैडेट्स ने मुझसे पूछा है कि मैम अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप figure of eight कैसे बनाएँगे? फॉर एग्जाम्पल ये गर्ल कैडेट है, बेटा आपका क्या नाम है?
मैम अंशिका शर्मा।
अंशिका। अंशिका के बाल छोटे हैं, पर एनसीसी कैडेट को बाल तो figure of eight में ही बनाने होते हैं। तो निधि, आप हमें आज सिखाएँगे कि कैसे ये किया जाता है। पहले मैं अंशिका के बाल दिखा देती हूँ कितने छोटे हैं। शोल्डर तक हैं और ये स्टेप्स में कटे हुए हैं। तो ये बांधना थोड़ा मुश्किल होता है इन्हें, लेकिन इसकी एक टेक्निक होती है जो निधि हमें करके बताएगी। सबसे पहले हम बालों को आगे से लेकर पीछे तक दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेंगे, सेंट्रल पार्टिंग रखेंगे और एक साइड के बालों को हम बैंड से बाँध लेंगे। अब दूसरी तरफ के बालों को हम ब्रेड में बांधेंगे और हम बनाएँगे फ्रेंच ब्रेड, लेकिन मोटी मोटी। वो कैसे बनाएँगे देखिए। पहले आपने थोड़े से बाल हाथ में लिए, उसके बाद उसको तीन हिस्सों में बांटा और चोटी की तरह उसको ट्विस्ट करना शुरू किया। उसके बाद थोड़े से बाल लिए एक साइड से और उसको चोटी में ले लिया और फिर से एक बार और ट्विस्ट किया। उसके बाद दूसरी साइड से बाल लिए और ट्विस्ट किया। इस तरह से एक बार इस साइड से, एक बार उस साइड से थोड़े थोड़े बाल लेकर चोटी में गूंथते जाना है। इस तरह से हमारी फ्रेंच ब्रेड बनेगी। वन साइड में फ्रेंच ब्रेड बनेगी। फ्रेंच ब्रेड हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि बाल बहुत छोटे हैं। नॉर्मल ब्रेड बनाएँगे तो बाल चोटी में आएँगे नहीं, निकलते रहेंगे। लेकिन फ्रेंच ब्रेड में बाल पूरे आ जाते हैं। देखिए लगभग सारे बाल ब्रेड में आ चुके हैं और ब्रेड पूरी होने वाली है। ये देखिए ब्रेड पूरी हो गई है। इसको लास्ट तक गूंथ कर हम लास्ट में बैंड से सिक्योर कर लेंगे। दूसरी साइड के बालों में भी फ्रेंच ब्रेड बनाएँगे। तरीका बिल्कुल सेम है। पहले थोड़े से बाल लेने हैं, पार्टिंग करनी है। निधि, आप ये स्टाइल क्या अपने बालों में भी बना पाती हैं?
Yes ma'am.
Practice करके अपने खुद के बालों में हो जाता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप किसी से बनवाएँ। थोड़े थोड़े बाल दोनों तरफ से लेते हुए बालों को ट्विस्ट करके ब्रेड को आगे बढ़ाना है।
काफ़ी नीट लुक आता है इस तरह से फ्रेंच ब्रेड बनाने से। ये देखिए निधि ने दूसरी ब्रेड भी पूरी कर ली है। अब इसके बाद हमारा जो लास्ट काम रह जाता है वो इन दोनों ब्रेड्स को आपस में ट्विस्ट करना figure of eight के शेप में। बहुत सिंपल है, ये वाला यहाँ जाएगा और ये वाला यहाँ जाएगा और ऐसे मोड़कर पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि थोड़ा बहुत एट जैसा शेप हमारा बन जाए। हम्म। पहले एक तरफ पिन लगेगी।
नीचे की साइड में।
हम्म। छोटे बाल होने की वजह से बहुत सारी पिन्स की ज़रूरत भी पड़ सकती है ताकि कहीं से भी बाल निकले ना। दूसरी तरफ भी पिन लगाएँगे। अच्छी तरह से पिन्स लगाकर दोनों तरफ से हमने सिक्योर कर लिया है। हम्म। अब लास्ट में जूड़ा नेट लगाकर हम इसे कवर कर लेंगे, figure of eight को हम कवर कर लेंगे और इसके ऊपर से भी हम पिन्स लगा सकते हैं ताकि ये और भी सिक्योर हो जाए। तो अब देखिए जो फाइनल लुक आया है इस तरह से है, कहीं से भी बाल नहीं निकल रहे हैं, एकदम नीट लुक है। इस तरह से छोटे बालों में बनता है figure of eight. Thank you very much Nidhi इस वीडियो के लिए। Thank you.